तो एपिसोड थ्री की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है डोरा को, जो कि उस लेडी पे अटैक कर चुकी होती है, लेकिन तभी वहाँ पे बीच में आज ही आकर उसके अटैक को रोक लेता है, जिसे देखकर डोरा उसे हटने को बोलते है और कहती है कि आखिर तुमने इसको क्यों बचाया। तो ये सुनकर आज ही उसे समझाते हुए कहता है कि ये लोग हमें मारने नहीं आए थे, अगर वो ऐसा करना चाहते तो वो अपनी पूरी ताकत को जरूर यूज करते। और वो डोरा को पीछे देखने को बोलता है, जहाँ पर जैसे ही वो पीछे मुड़कर देखती है वहाँ पे वैसे ट्री मॉन्स्टर भरे पड़े होते हैं, जिसके बाद वो प्लांट आज इसे कहता है कि असल में ये एक टेस्ट था जिसे कि तुमने पास कर दिया है, जिसे सुनकर वो सब हैरान हो जाते हैं। और फिर डोरा उन सबको कहती है कि हमने तो बहुत फाइट कर लिया। जिसके बाद दिखाया जाता है डोरा को भूख लग जाता है और वो उन सबसे भी कहती है कि चलो हम लोग आज ही के घर चलते हैं, वहां पर जाकर हम लोग डिनर कर सकते हैं। जिसके बाद आजी भी इन सबको ले जाता है अपने घर और उन सब के लिए मस्त सा खाना बना देता है जो कि बहुत ही टेस्टी होता है। जिसके बाद उसकी बातें उस लेडी से होती है, जहां पर वो लेडी अपना नाम बताते हुए कहती है कि मेरा नाम हाना है। वो आजी को एक ब्लैक रोज देते हुए कहती है कि अब से मेरी चौबीसों घंटा तुम पे नजर बनी रहेगी। और अब फिर हमें सीन चेंज कर एक अलग ही जगह को दिखाया जाता है जो कि असल में किसी की मेमोरीज होती है, जहाँ पर वो सिस्टर अपने ब्रदर को रोकने की कोशिश कर रही होती है, लेकिन अगले ही पर वो ब्रदर वहां पे क्रो में गायब होकर निकल जाता है और ना जाने कहाँ से उसके ब्रदर के पास इटाची उचिहा की पावर ग्रांट कर लेता है। अब इसी के साथ हमें उस लड़की की भी आंखें खुलती हुई दिखाई जाती है। हमें पता चलता है कि असल में इसी लड़की की वो इमेजिनेशन होती है और ये वही सिस्टर होती है उस ब्रदर की, और उसे हमें और उसे अभी हम लोग फिलहाल कैट गर्ल भी कह सकते हैं। और वो वहां से उस ऊंचे से बिल्डिंग से जंप मार देती है और यहाँ पे हमें पता चलता है कि उसका कोई मिशन है जो कि उसे कंप्लीट करना है। जिसके बाद में हमें आजी के स्कूल को दिखाया जाता है, जहाँ पे आजी बड़ी मस्त से अपने गर्लफ्रेंड के ख्यालों में खोया होता है, लेकिन तभी वहां पर न जाने कहाँ से ढेर सारे एनिमल्स अटैक कर देते हैं और उनकी संख्या बहुत ही ज्यादा होती है और वो चारों तरफ फैले हुए थे और पूरे शहर में भगदड़ मची हुई थी। और हमें पता चलता है कि असल में इन सब के पीछे वही कैट गर्ल का हाथ होता है, उसी ने सब कुछ किया होता है, उन्हीं ने मॉन्स्टर को यहाँ पे कंट्रोल करके उन सबको आजाद कर दिया होता है ताकि वो यहाँ पे सब पर अटैक कर सके। अब यहाँ पे हमें आजी को दिखाया जाता है जहाँ पे वो आगे बढ़ने लगता है और तभी उसे वहां पर कैट गर्ल भी दिखती है, जिसे देखकर आजी उसे बचाने लगता है क्योंकि उसे लग रहा होता है कि अगर वो उन एनिमल्स के बीच में रहेगा तो एनिमल्स कैट गर्ल को हार्म कर सकते हैं। और वहां पर तभी मियाओ भी आ जाती है, जिसे देखकर आजी उसे लेकर जाने लगता है कि तुम्हें यहाँ पे खतरा हो सकता है, लेकिन न जाने क्यों मियाओ ने आजी पर अटैक कर दिया होता है। जिसके बाद दिखाया जाता है कि वो भी हैरान हो जाता है कि आखिर मियाओ ने उस पर अटैक क्यों किया होता है। जिसके बाद यहाँ पे वो पूरी तरह से हैरान हो जाता है कि यहाँ पे वो कैट गर्ल उन सबको कंट्रोल कर पा रही होती है। और फिर हमें सीन जूम आउट करके दिखाया जाता है हाना को, जो कि पूरे सीन को यहाँ पर ऊपर से देख रही होती है और सारी, जिसके बाद वो उन सबको रोकने के लिए नीचे उतर जाती है और अपने पावर को यूज़ करके जितने भी एनिमल्स होते हैं उन सबको बांध देते हैं। और शुरुआत में ऐसा लगता है कि यहाँ पे हाना ने उन सब पर फुल कंट्रोल कर लिया है, लेकिन वो गलत होती है। कैट गर्ल कई ज़्यादा ही स्ट्रांग होती है और वो हाना को बराबरी की टक्कर देने लगती है। यहाँ तक कि उसकी स्पीड हाना से भी ज़्यादा हो चुकी थी, जिसके कारण हाना भी पीछे हटने पे मजबूर हो रही थी। अब वो दोनों बड़े मज़े से लड़ रहे होते हैं, जबकि यहाँ पे आजी और डोरा बैठकर शो को एंजॉय कर रहे होते हैं और कमेंटेटरी कर रहे होते हैं कि यहाँ पे आखिर कौन जीतने वाला है। जिसके बाद वो लड़ाई और भी भीषण हो जाती है। वो लोग अपने अलग अलग पावर को यूज कर रहे होते हैं और हाना अपने बिग ट्री मॉन्स्टर को बुला लेती है और फाइट ऐसे ही चलते रहती है, जहाँ पर दोनों में बराबरी की टक्कर हो रही होती है। लेकिन इसी बीच वो दोनों बहुत ही ज़्यादा घायल हो गए होते हैं, वो होने भी लगते हैं, क्योंकि जैसे जैसे उनके समन स्पिरिट घायल होते रहेंगे, समनर भी घायल होते रहेंगे। अब ये लड़ाई बहुत ही आगे बढ़ने लगती है, इस हद तक कि उन सबकी जान भी जा सकती है, जिसको देखकर आदि को टेंशन होने लगती है, क्योंकि असल में ये ऐसा ही चलता रहा तो उनमें से कोई एक ना एक मर जाएगा और दूसरा बहुत ही ज़्यादा घायल हो जाएगा। लेकिन तभी आजी की नज़र म्याऊं पे जाती है, जो कि पीछे ही होती है, जो कि बिना लड़े ही इंजर हो चुकी होती है। और आजी को यहाँ पे सारी चीज़ें समझ में आ जाती हैं और जबकि हमें पता है कि आजी का दिमाग बहुत ही ज़्यादा तेज चलता है, उसने सारी सिचुएशन को ऐसे ही देखकर भांप लिया होता है और उसने पहले से सब चीज़ें अंदाज़ा लगा लिया होता है। जिसके बाद दिखाया जाता है कि वहाँ पर उन सब में और भी भीषण फाइट होने लगती है और दोनों अपने फाइनल मूव्स को चलने के लिए रेडी हो चुके होते हैं। जहाँ पे देखकर आज ही डोरा को पावर यूज करने को बोलता है ताकि वो उन दोनों को रोक सके और यहाँ पे आज ही टाइम रहते उन सबको अपने सोल बाइंडिंग स्किल से बांध कर रोक देता है, जिसके कारण उन दोनों में टक्कर नहीं हो पाती और वो दोनों घायल होने से बच जाते हैं। जिसके बाद हमें दिखाया जाता आजी को, जो कि म्यू को पास जाता है और उसे उठाते हुए कहता है कि मैंने समनर को ढूंढ लिया है और वो कोई और नहीं म्यू ही है। तो ये सुनकर वहां पे जितने भी थे वो सभी हैरान हो जाते हैं कि आखिर ये क्या से हो सकता है कि एक एनिमल एक समनर हो सकता है। जिसके बाद आज ही उसकी मलहम पट्टी करने लगता है, जहाँ पर हमें म्यू के मेमोरी से भी पता चलता है कि जब वो पहली दफ़ा घायल थी तो वहाँ पे आजी ने ही उसकी मदद की थी। अगर वहाँ पे उसने मदद नहीं की होती तो आज यहाँ पे वो जिंदा नहीं होती। इसके बाद हमें यहाँ पे दिखाया जाता है उसी प्लांट मॉन्स्टर को, जिसका नाम ग्रीन बॉल होता है, जो आज ही से कहता है कि यहाँ पे अब फाइट हो चुकी है तो तुम्हें म्यू को हमें देना पड़ेगा। तो गाइस इसी के साथ ये वीडियो भी खत्म होती है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और देखते हैं क्या आज ही म्यू को उन सबको लौटाने देने वाला है या फिर नहीं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।